हेलो एवरिवन नमस्ते नीतास रेसिपी में फिर से आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पोटैटो स्टफ ब्रेड इसे मैंने थोड़ा सा क्रिस्पी बनाया है इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में यह बहुत ही डिल यह बना थेदा और में दाले के बासंब देटो इसन में धोले के भाला झाहित कि जगा बना लेंगे बीच में वागतीчески आल सके उसके बाद मैं ऐसमें डाल दूंगी वन सब को पहले हम थोड़ा सा mix कर लेते हैं और इसके बाद हमें इसमें डाल देना है curd तो curd हमें यहाँ पे fresh curd का यूज करना है कर्ड बहुत ज़्यादा खटा नहीं होना चाहिए इस prick को डाल देते हैं और इसे mix कर लेते हैं और इसी तरीके से mix करते हुए हमें इसका dough लगा लेना है यह बहुत ज़्यादा sticky लगेगा लेकिन इसी तरीके का dough हमें लगने वाला है तो अभी मैं हातों से इसे mix करते हुए इसका एक soft dough ready कर लोंगी यह बहुत ज़्यादा स्टीकी होता है तो इसके लिए हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल और फिर से इसे पाच मिनिट तक मसल ते हुए मिक्स कर लेंगे और एक डॉब बना लेते हैं तो यह देखिए यहाँ पर मैंने डॉब को मसल लिया है लेकिन अभी भी यह बहुत स्टीकी है तो हातों में थोड़ा सा तेल लगाते हुए हमें इसे मसलना है आप इसे जितना जादा मसल होगे उतना ही आपका ब्रेट बहुत बढ़िया बनेगा तो मैं भी इसे पहले अच्छी तरीके से मसल लेती हूँ तो यहाँ पर डॉब को मैंने रेडी कर लिया है इसके ऊपर से हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसका ढगार के इसे 15 मिनिट के लिए हम साइड में रख देते हैं और तब तक तैयारी करते हैं मसाले की तो यहाँ पर मैंने चड़ा दिया है एक पैन और उसमें ढाल दिया है मैंने 1 tablespoon oil ओईल गरम होने देते हैं ओईल गरम हो चुका है उसके बाद मैंने ढाल दिया इसमें 1 teaspoon जीरा एक से दो बारी कटी हुई हरी मिर्च और इसे हमें थोड़ा सा सौटे कर लेंगे और उसके बाद हमें मैंने यहाँ पे तीन पोटेटो लिये है इसे हमें अच्छी तरीके से मसल लेना है और मसल ले के बाद हमें डाल देना है इसमें तेल में तो पहले मैं पोटेटो को मैश कर लूँगी और फिर इसमें डाल देती हूँ तो चलिए पोटेटो को मैंने मैश कर लिया है अभी हम इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरीके से तेल में मिक्स कर लेते हैं और इसे मैंने अच्छी तरीक से मिक्स कर दिया है और उसके बाद में डालूंगी इसमें 2-3 टेबल सपून शिम्ला मिर्ज आप इसे स्किप भी कर सकते हो उसके बाद में डालूंगी इसमें एक कप उबले हुए गाजर और कॉन यहाँ पे मैंने हाफ कप गाजर लिये थे और अगर आपको सब्जिया कच्ची यूज करनी है तो आपको सब्जिया पहले सौटे करनी होगी और उसके बाद आपको उबले हुए आलो डालने पड़ेंगे तो यहां पर मैंने उसे डाल दिया है अभी मैं इसे थोड़ा सा मिक्स कर देती हूं और उसके बाद हम इसमें डाल स्पाइसेस में हम डालेंगे एक चमच लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून गरम मसाला अगर आपके पास औरिगयनो नहीं है तो आपके पास रेट चिली सॉस नहीं है तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा जादा डालिए और या तो आप इसकी जगा हरी चटनी भी डाल सकते हो और इसे डाल कर हमें अच्छी तरीके से जब तक ये सारे मसालों में अच्छे से लगना जाए तब तक इसे भून लेना है, इसमें डाल देना है स्वाद अनुसार नमक और इसे अच्छी तरीके से हम mix कर लेंगे और मसाला सारी चीजों में अच्छे से लगने के बाद हमें इसमें डाल देने है पनीर के तुकडे तो यहाँ पे मैंने पनीर को बारिक बारिक कट कर लिया है और इसे अभी मैं डाल दूंगी आपके पास पनीर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो यह बिल्कुल ऑप्शनल है इसे भी थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं पनीर डालने के बाद भी मैंने इसे मसालों में अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और लास्ट में हम डाल देंगे इसमें कटा हुआ हरा धनिया धनिया डालने के बाद गैस को हमें बंद कर देना है इसे मिक्स कर लेंगे और इसे पूरी तरीके से ठंडा होने देते हैं जल्दी से ठंडा होनी के लिए मैं इसे निकाल दूंगी एक प्लेट में और इसे हम थोड़ा सा फिला देंगे ताकि यह जल्दी से ठंडा हो जाए इसे हमें गरम यूज नहीं करना है और देखिए यहाँ पे डौ भी थोड़ा सा फूल चुका है इसे फिर से एक बार हातों से मसल लेंगे और इसे दो पोर्शन में हम डिवाइड कर लेते हैं यहाँ पे मैं दो ब्रेट बना रही हूँ आप चाहो तो इसका एक ब्रेट भी बना सकते हो थोड़ा सा मैदा डाला है मैंने और मैदा डालके मैं इसे थोड़ा सा बेल लूँगी और बेलने के बाद जो हमने स्टफिंग बनाई है वो हमें इसमें डाल देना है हमें इसे थोड़ा सा मोटा ही बेलना है और बेलने के बाद हम इसमें स्टफिंग डाल देते हैं वैसे ही जैसे हम आलू का पराठा बनाते हैं उसी तरीके से इसमें स्टफिंग डालेंगे और इसे कर लेंगे पैक और स्टफिंग भनने के बाद हमें इसे अच्छी तरीक इसे पैक कर लेना है ताकि मसाला बिल्कुल भी बाहर ना निकले और फिर से थोड़ा सा मैदा स्प्रेड करके हम इसे रखेंगे और हातों से ही ऐसे प्रेस करते हुए हम इसे रेडी कर लेंगे आप चाहो तो इसे बेल भी सकते हो लेकिन ये फटने का डर रहता है इसलिए हम इसे हातों से ही प्रेस करेंगे एक ब्रेट को मैं रेडी करके ट्रे में रख रही हूँ, यहाँ पे मैंने ट्रे को भी रेडी कर लिया था, बटर पिपर लगा दिया था और उसके उपर मैंने लगा दिया था थोड़ा सा बटर, और अभी इसी तरीके से मैं दूसरी ब्रेट को भी रेडी कर लेती हूँ, और अभी दोनों ब्रेट को थोड़ा सा उंगली से प्रेस कर लेंगे और अभी इसके उपर से मैं लगा लूँगी थोड़ा सा ओईल या आप चाहो तो इसके उपर से भी बटर लगा सकते हो और ओईल लगाने के बाद हमें इसके उपर से डाल देना है चीज तो यहाँ पे मैंने पहले ही चीज को ग्रेट करके रखा था और इसके उपर से अभी मैं बहुत सारा चीज डालूँगी आप आपके पसंद के अनुसार कम या जादा चीज इसमें डाल सकते हो चीज को अच्छी तरीके से फिलाने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी कटा हुआ हरा धनिया दोनों ब्रेट पे डाल देंगे और उसके बाद फिर से मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा ओरिगेनो यह यहाँ पे भी बिल्कुल आप्शनल है और ओरिगेनो डालने के बाद हमें इस पर डाल देना है थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और इस तरीके से हमें दोनों ब्रेट को रेडी कर लेना है और सबसे लास्ट मैं इसे थोड़ा सा सफेद तिल डाल के गार्निश करूंगी साइट से हम डाल देंगे थोड़े से सफेद तिल इसके वज़े से है जो ब्रेट को बहुती बढ़िया कलर आता है तिल की वज़े से तो इसे मैं सब साइट से डाल दूंगी और यहाँ पे दोनों ब्रेट बनके रेडियो चुकी है और अभी हमें इसे बेक कर लेना है मैंने अवन को पहले ही प्रिहिट करने के लिए रख दिया था अगर आप इसे अवन में नहीं बना रहे हो तो आप इसे कड़ाई में बनाईए कड़ाई में भी यह बहुत ही बढ़िया बनेंगी यहाँ पे हमें इसे सेंटर में रखना है टेंपरेचर हमें यहाँ पे 180 डिग्री रखना है और इसे हमें 20 मिनिट के लिए अच्छे से बेक कर लेना है तो ये देखिए यहां पे मैंने 20 मिनिट बाद ब्रेट को निकाल लिया है बाहर और उसके उपर से मैंने डाल दिया थोड़ा सच चीज यहां पे मैंने ब्रेट को थोड़ा सच जादा से का है अगर आपको थोड़ी क्रिस्पी ब्रेट नहीं चाहिए तो आप इसे 5 मिनिट के कमबेग कीजिए तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया कलर आया है और खाने में भी यह बहुत ही बढ़िया बनी है तो आप भी इस ब्रेट को जरूर ट्राइ कीजिए